Hello students, welcome to Topaz Stone. तो आज किस वीडियो में बात करने वाले हामफुल माइक्रो और गयनिजम्स के बारे में और लास्ट वीडियो में जो हमने डिसकस किया था वो तो फ्रेंडली माइक्रो और गयनिजम्स तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बैल आइकन को प्रेस कर दें जिससे आपको आने वाले सारे नौटिफिकेशन्स मिल सकें और वीडियो को पूरा इंट तक देखें जिससे आपको कोई भी टॉपिक मिस ना हो तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो से हामफुल माइक्रो अर्गेनिजम्स तो जैसा कि हमने लास्ट वीडियो में पढ़ा कि फ्रेंडली माइक्रो अर्गेनिजम्स मतलब जो हमारी help करते हैं तो आज हम पढ़ रहे हैं किस तरह से जो हमारी body के अंदर disease फैलाते हैं उन microorganisms के बारे में microorganisms are harmful in many ways some of the microorganisms cause disease in human beings plants and animals अब क्या होता है microorganisms disease फैलाते हैं human beings के अंदर plants के अंदर animals के अंदर तो उन टाइप के disease causing microorganisms को हम बोलते हैं pathogens तो यहां पर एक नंबर का question पूछा जाता है कि what are pathogens तो answer होगा the disease causing microorganisms are called the pathogens आगे देखते हैं some microorganisms spoiled food clothing and leather so let us study more about their harmful activities तो first हम यह पढ़ रहे हैं disease causing microorganisms in humans अब वो human के अंदर किस तरह से disease फैलाते हैं so pathogens enter our body through the air we breathe the water we drink or the food we eat अब pathogens जो है किस तरह से हमारी बोडी के अंदर enter करते हैं जो हम सांस लेते हैं हम पानी पीते हैं या जो हम खाना खाते हैं तो उसके त्रूई क्या होता है हमारे अंदर जाते हैं they can also get transmitted by direct contact with an infected person or carried through an animal अब और ये किस तरह से जा सकते हैं कि किसी किसा डिरेक्ट कॉंटेक्ट है आपका किसी किसाथ आपने handshake किया तो उस तरह से भी क्या होता है हमारे अंदर enter कर जाते हैं जैसे फॉर एक्जामपल अब करोना वाइरस तो करोना वाइरस एक तरह का communicable disease है अगर आपने उस person को जैसे touch किया या जो है आपने उसका कोई भी हाथ लगाई भी चीज पर हाथ लगाया तो उसी तरह से वो spread हो रहा है तो इसी तरह से भी क्या होता है यह communicable disease होता है तो आगे पढ़ते है microbial diseases that can spread from an infected person to a healthy person through air, water, food or the physical contact are called the communicable disease अब यहाँ पर यह बहुत ही ज्यादा important question है कि what are communicable disease तो communicable disease वो disease होते है जो एक infected person से मतलब एक बिमार इंसान से एक healthy person means जो एक बिल्कुल ठीक आदमी होता है उसके अंदर जाते हैं ठीक है तो यह होते है communicable diseases examples of such disease include cholera, common cold, chicken pox, tuberculosis और आप यहाँ पर coronavirus भी कह सकते हैं ठीक है तो यह कुछ disease होते हैं जो बोडी के अंदर ट्रांसफर होते हैं infected person से healthy person में ठीक है आगे देखते हैं when a person suffering from common cold sneezes fine droplets of moisture carrying thousands of viruses are spread in the air मालो किसी person को मतलब common cold है तो उसने एक दम से cheek मारी तो उसके इतने सारे droplets आए और वो air में गए और वही जो हमारे पास enter कर जाते हैं the virus may enter the body of a healthy person while breathing ठीक है जो बंदा ठीक होता है और वो उस environment में सांस लेता है तो directly उस person के अंदर चले जाते हैं ठीक है और उस बंदे को पता भी नहीं लगता वो किस तरह से उसके अंदर एंटर कर गए है so आगे देखते हैं then how do you prevent the spread of communicable disease तो आप किस तरह से इन डिजीज को फैलने से रोक सकते हैं तो यहां पर देखते हैं we should keep a handkerchief on the mouth and the nose while sneezing तो आपको ध्यान रखना होगा कि आपका भी भी छीक रहे हैं तो आपको जो हैंकी रेना होगा अपने नोस के पास और अपने मूँ को कवर करना होगा जिससे की जो microbes है वो बोडी के अंदर एंटर ना कर सकें it is better to keep a distance from the infected person और आपको distance maintain करना होगा अगर कोई बंदा बिमार है किसी को cold है, cough है, flu है, कुछ भी है जो disease फैलाते हैं, जैसे house fly is one such carrier जैसे आपने देखा होगा कि यह जो मक्हियां होती है वो बहुत जगा पे बैठती है, ठीक है तो वहीं से वो उड़ूर के हमारे उपर भी अगर आई तो वो एक तरह का carrier हो गया कि main point होगा कि उनकी वज़े से fell रहे है disease, the flies sit on the garbage and animal excreta आपने देखा होगा कि वो कई बर जैसे गंद कुछ भी पड़ा होता है बाहर या कुछ भी वहां पर भी बैठती है और वही हमारे घर में एंटर करती है, तो pathogen stick to their bodies when these flies sit on the uncovered food they may transfer the pathogens अब क्या होगा है किस तरह से pathogen हमारी body के अंदर जाते है, अगर वो जो fly है वो उड़के हमारे किसी बिना ढ़के हुए खाने पर आ गई तो वही वाला खाना हम खाएंगे और वो सीधा हमारी body के अंदर चला जाएगा whoever eats the contaminated food is likely to get sick और जिस इनसान ने वो खाना खाया जिस पे वो fly बैठी थी तो वो बंदा बिमार हो जाएगा so it is advisable to always keep food covered तो इसलिए ऐसा का जाता है कि हमें हमेशा खाने को ढख के रखना चाहिए और अच्छा खाना खाना चाहिए avoid consuming uncovered items of food तो हमें हमेशा avoid करना चाहिए बिना ढखा हुआ खाना another example of carrier is the female anophilis mosquito अभी हाँ पर एक female anophilis mosquito है यह भी एक type का carrier है जिस तरह से housefly carrier से which carries the parasite of malaria तो अभी यह क्या था तो फिमेल एडीस mosquito act as a carrier of dango virus तो जो भी जैसे dango virus था उस वो भी था female adeis mosquito उसका नाम था तो हम किस तरह से control करेंगे अब आगे पढ़ते हैं तो यह हमें बताया जाता है कि जो कहीं पर भी पानी कठ्था होता है तो पानी कोई कठ्था नहीं होने देना चाहिए क्यूं होता है ऐसा all mosquitoes breed in the water जितने भी mosquitoes मच्छर हैं वो सारे के सारे पानी के अंदर ही पैदा होते हैं hence one should not let water collect anywhere तो हमें पानी कहीं पर भी पानी कठ्था नहीं होने देना चाहिए जैसे आपको बताया जाता है कि जब भी coolers होते हैं घर के उनको खाली करके रखना चाहिए और flower port वगेरा तो इनमें ध्यान रखना चाहिए पानी कठ्था नहीं होने देना चाहिए अगर पानी कठ्था होएंगे तो मच्छर जादा हो जाएंगे और वो मच्छर जादा हो गए तो उसकी वेह से हमारी बोडी के अंदर पैथोजन जाएंगे तो बाइ कीपिंग दे सराउंडिंग्स क्लीन और ड्राइ वी कें प्रिवेंट मोस्क्यूटोस फ्रम दे ब्रीदिंग तो अगर हम इस तरह से पानी को कलेक्ट नहीं होने देंगे साफ सुतरी जगा रखेंगे तो उससे क्या होगा जोगा जोगा हमारी बोडी के अंदर नहीं जा पाएंगे और मोस्क्यूटोस जो हो पैदा नहीं हो पाएंगे तो यहां पर एक टेबल है ठीक है इसके अंदर कुछ जो फ्यूमन डिजीज कोस माइक्र और गयानिजम्स है उनके टेबल बनाई गई है तो आप यहां पर देख सकते हैं यह बहुत जादा इंपोर्टेंट है तो इसके बेस पर बहुत सारे क्वेशन पूछ जाते हैं वान मार्क्स के टू मार्क्स के तो यहां पर हुमन डिजीज दे रखी है और उनके कॉज़ेटिव माइक्र और इसका मौड ओफ ट्रांसमिशन और प्रिवेंटिव मेजर्स तो यह बहुत जादा इंपोर्टेंट यह आपको लर्न करनी पड़ेगी तो अब यहां पर सबसे पैला डिजीज है ट्यूबर क्लोसिस जिसे टीवी बी बोला जाता है तो इसका कॉज़ेटिव माइक्रोगेनिजम स्कॉन सा है तो हमने पड़े थे अपनी फॉस्ट वीडियो में चार केटेगरीज होती है अब यह किस के थू होता है वाइरस के थू और इसका भी जो मौड ऑफ ट्रांसमिशन है वो है एर ठीक है अब इसके प्रिवेंटिव मेजर हम पड़ेंगे बिकोज वो कोमन होते हैं अब आगे के थर्ड वन इस चिकन पॉक्स तो इसका जो कॉज़ेटिव अब यह सारे ही जो जो टूबर क्लोसिस था और मीजल था वो एर के थू फैलता है और चिकन पॉक्स पोलियो भी एर के थू फैलता है लेकिन जो चिकन पॉक्स वो कॉंटेक्ट के थू भी हो सकता है और पोलियो जो वो वोटर के थू भी हो सकता है तो यहां पर एक बार दे और वेक्सिनेशन टो पी गिवन अट अस्टेबल एज तो इन यह डिजीज कोज ने हो उमारी बोडी में तो इसके लिए हमें टाइम टू टाइम जो है वह वेक्सिनेशन देनी चाहिए अगला यहाँ पर पढ़ते हैं disease जो है fifth जो है वो है coldra अब इसका causative microorganism किस की वज़ से होता है यह bacteria और इसका जो spread किस की वज़ से होता है mode क्या है वो है water या फिर food next यहाँ पर है sixth typhoid typhoid भी bacteria की वज़ से cause होता है और इसका जो mode है वो है water अब इसके लिए जो preventive measures है वो कहा है maintain personal hygiene and good sanitary habits की आसपास को clean रखो consume properly cooked food and boiled drinking water and vaccination तो vaccination तो हर एक में जरूरी है और उसके बाद यहाँ पर जो environment जो आसपास की है वो surroundings clean होनी चाहिए और अच्छा पका हुआ खाना और time to time जादा से जादा पानी ठीक है तो next यहाँ पर है seventh hepatitis B अब hepatitis B किस की वज़ से होता है वाइरस की वज़ से और इसका जो mode है वो है water और prevent किस तरह से के जाता है उबला हुआ पानी देना है drink boiled water और vaccination so next यहाँ पर देखते है malaria यह last है okay malaria का जो causative microorganism होता है वो होता है protozoa और यह किस की मेज़ से होता है यह बहुत इंपोर्टेंट है पूचे जाता है malaria मौस्क्यूटर से होता है मच्छर के काटने से होता है और देंगो भी पूच ले जाता है वो भी मौस्क्यूटर बाइट से होता है तो इसका प्रेवेंटिव मेजर क्या है जैसे कि आपको घर पे जो है ओल आउट लगा कर रखनी चाहिए और या फिर गुटनाइट स्प्रे यह स्प्रे इंसेक्टिसाइड और कंट्रोल ब्रीडिंग ओफ मौस्क्यूटर बाइट अगर किसी को मलेरिया है तो तो आगे देखते हैं इसके इसके इंदर पड़ा है कि डिजीज कोजिंग माइक्रो अर्गेनिजम्स इन हुमन बींग्स तो इसी तरह से अगला हुआ जो हम पढ़ रहे है वो है अनिमल्स के अंदर तो यहां देखते हैं जैसा कि हिमन बींग्स के अंदर डिजीज कोज करते हैं माइक्रो अनिमल्स उसी तरह ऐसे अनिमल्स में और प्राइंट प्रांट्स में भी करते हैं तो ये कुछ जो microorganisms animals के अंदर होते हैं, वो ये हैं, तो अगला हम पढ़ रहे हैं, disease causing microorganisms in plants, ठीक है, several microorganisms cause disease in plants like wheat, rice, potatoes, sugarcane, orange, apple and others, disease reduce the yield of the crops, अगर मानलो इनके उपर disease लग गए, ठीक है, तो क्या होगा, कि जो crop है, उसकी yield, मतलब production जो है, वो कम हो जाएगी, ठीक है, तो इसके तो ये हम टेबल देख रहे हैं, for some such plant diseases, they can be controlled by, किस तरह से इनको control किया जाता है, use of certain chemicals which kill the microbes, तो प्लांट पर कोई भी disease जाती है, तो हम क्या करते हैं, तो हम क्या करते हैं, जो है, प्रे करते हैं, पेस्चिसाइट्स पोगर के थू, ठीक है, फर्टिलाइस का यूस करके, तो हो है, citrus या canker, तो इसका जो micro-organism होता है, वो bacteria होता है, और ये किस तरह से फैलता है, air से, तो यहां figure भी आप देख सकते है, किस तरह से प्लांट खराब हो जाता है, और next यहां पर है, rust of wheat, ठीक है, यह देख सकते हैं, किस तरह से rust हुई है यहां, और इसका bacteria, इसका जो micro-organism होता है, वो होता है, फंगी, और यह किस की वाज़ से होता है, air की वाज़ से, या फिर seeds की वाज़ से, अगर हमने seeds सही नहीं डाले उसके अंदर, तो next है, third one, last, yellow vein mosaikov bindi, okra, virus होता है इसका, और यह क्या होता है, किस की वाज़ से फैलता है, insect, तो आप यहां पर picture देख सक किस तरह से कोज़ हो आवे है, ok, तो इसके अंदर, next topic हम पढ़ रहे है, food poisoning, तो यह बहुत ही जादा important topic है, food poisoning, तो पढ़ते है, bojo was invited by his friend to a party and he ate a variety of food stuff, तो एक बार बोजो को invite किया, उसके friend ने, ok, और वहां पर बहुत सारा, अलगलग different kind के अच्छे-च्छे food थे, on reaching home, he started vomiting, ok, तो उसके घर जैसे ही वो पोचा, तो उसको vomiting start हो गई, he had to be taken to a hospital, ok, उसको hospital ले जाया गया, the doctor said that this condition could be due to the food poisoning, अब बार बार vomiting आना, तो इसका मतलब क आया है, उस इनसान को food poisoning हुई है, तो पहेली wonders how food can become a poison, तो पहेली को लगा कि जो food है वो एक दम से जहर कैसे बन गया, ok, food poisoning could be due to the consumption of food spoiled by some micro-organisms, अब food poisoning किस तरह से होती है, कि कोई इस तरह के micro-organisms उस पर आ गया है, जिसे हमारा खाना या तो धकावे नहीं होगा, या फिर इस जो है, clean area में नहीं बना होगा, ठीक है, तो micro-organisms that grow on our food sometime produces toxic substances, तो जो हमारे खाने के ऊपर micro-organisms grow हो जाते हैं, वो उनके अंदर बहुत ज़दा जहरीली चीजे अड़ कर देते हैं, toxic मतलब होता है, जहरीला, so these make the food poisonous, causing serious illness and even death, तो food poisoning से क्या होता है, कि बहुत ज़दा इंसान बिमार हो जाता है, और यहां तक कि उसके death भी हो सकती है, so it is very important that we preserve food to prevent it from being spoiled, तो हमें हमेशा खाना जो है, बहुत साफ सफाई वाला खाना चाहिए और हमेशा preserve, मतलब बचा के रखना चाहिए खाने को micro-organisms से, तो ठीक है, आज किस वीडियो में हमने पढ़ाया है कि harmful organisms, किस तरह से micro-organisms हमार को disease cause करते हैं, यह फिर animals को, plants को, और human beings को, so thank you for watching this video, अगर आपको video अच्छी लगी तो please like, share and comment.